नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel target for IAS and mppsc with kk। आज है 14 जुलाई 2022 और हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आज का मध्य प्रदेश का करंट अफेयर। क्या कुछ इंपॉर्टेंट होने वाला है आज के मध्य प्रदेश के करंट अफेयर में, हम उसको यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा चंद्रशेखर आजाद जी की कौन सी जयंती मनाई जाएगी। This is the very very important types of question that we are to going discuss about in this video and then lots of next question that we are going to discuss in this video. चलिए शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग your time. हमारा पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस शहर में शासकीय माधव विज्ञान महाविद्यालय ने एनएएसी इंडिया में पूरे देश में उच्चतम ग्रेड प्राप्त किया है? This is again very very important types of question. तो देखते हैं आपका ऑप्शन नंबर एक है उज्जैन में है, ये दमोह में है, इंदौर में है या फिर जबलपुर में है। इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? Right answer is that Ujjain. Ujjain में अभी हाल ही में भारत देश ही नहीं बल्कि विश्व की पहली वैदिक घड़ी लगाई गई थी, तो इसको भी आपको याद रखना है। हाल ही में परमारकालीन एक बड़ा शिवलिंग कहां पर प्राप्त हुआ है दोस्तों? यहीं पर हुआ है, तो इसको भी आपको याद रखना है। बाबा महाकाल की नगरी से कहा जाता है ऐसा प्रथम स्थान जहां पर प्रथम बार आर्यों या भारतीयों को जो आपका खगोल शास्त्र उसकी जानकारी प्राप्त हुई थी। मंगलनाथ मंदिर यहीं पर है, संदीपनी आश्रम यहीं पर है जहां पर भगवान कृष्ण ने शिक्षा दीक्षा प्राप्त की थी। इसके साथ ही साथ में आपको याद रखना है दोस्तों मच्छिंद्रनाथ यहीं पर है, तो यह सभी कुछ इंपॉर्टेंट है। उज्जैन से संबंधित बाबा महाकाल की नगरी भी इसे कहा जाता है। दमोह, दमोह काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। संग्रामपुर यहाँ का एक प्राचीन स्थल है, तो इसको भी आपको याद रखना है। और इंदौर, इंदौर की बात ही क्या है, लगातार पांच बार स्वच्छता सर्वेक्षण इसे मिल चुका है। जबलपुर, जबलपुर कलचुरी वंश की राजधानी रहा है। त्रिपुरी यहाँ का प्रमुख स्थान रहा है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है पूरी न्यूज। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के प्रेरणा से मध्य प्रदेश सभी क्षेत्रों में नए प्रतिमान स्थापित कर रहा है, यह मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा। उज्जैन के शासकीय माधव विज्ञान महाविद्यालय ने एनएएसी इंडिया में पूरे देश में उच्चतम ग्रेड, कितने ग्रेड पर प्राप्त किए? Three point five A C G P A प्राप्त कर हम सभी को गौरवान्वित किया है। इस सफलता के लिए शुभकामनाएं हैं। तो this is very very important types of question. आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चंद्रशेखर आजाद जी की कौन सी जयंती मनाई जाएगी? काफी अधिक इंपॉर्टेंट है दोस्तों। 1923 में इनका जन्म हुआ था, 6 जुलाई वह तारीख थी। तो कौन सी जयंती मनाई गई इस बार? 116वीं जयंती मनाई गई, 117वीं, 123वीं या फिर 101वीं। इसका राइट आंसर क्या है आपका? ऑप्शन नंबर एक, एक सौ सोलह, सोलहवीं। यहाँ पर बात हो रही है जयंती की दोस्तों। इसी तरीके की एक जयंती मनाई गई मध्य प्रदेश की, कौन से नंबर की जयंती थी? इसका जवाब आपको मिलेगा टेलीग्राम चैनल पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। क्यों मिलेगा? क्योंकि वहां पर मिलेगा आपको 2021 का पूरे साल का free of cost current affair. 2021 और 22 में मध्य प्रदेश द्वारा दिए गए विभिन्न अवार्ड, चाहे वह आपका रानी दुर्गावती अवार्ड हो, चाहे वह आपका विभिन्न प्रकार के अवार्ड हो, जैसे कि आपका कालिदास, तुलसीदास, विभिन्न प्रकार के जो अवार्ड तानसेन मध्य प्रदेश में दिए जाते हैं, उन सब की जानकारी भी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी।
एक जिला एक उत्पाद योजना से संबंधित प्रत्येक जिले के लिए एक उत्पाद डिसाइड किया गया है। इसकी जानकारी भी आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर ही मिल जाएगी, तो यह भी अत्यंत ही इंपॉर्टेंट है। तो इन सभी की जानकारी आपको कहां पर मिलेगी? टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं महान क्रांतिकारी चंद्रशेखर आजाद जी की एक सौ सोलहवीं जयंती तेईस और चौबीस जुलाई को भोपाल में राज्य स्तरीय महा यूथ महापंचायत आयोजित की जा रही है। तो याद रखना है दोस्तों, झाबुआ के आज़ाद नगर नाम रख दिया गया है उस स्थान का जहां पर इनका जन्म हुआ था, तो इनका जन्म वहीं पर हुआ था, तो यह इंपॉर्टेंट है। और अल्फ्रेड पार्क इलाहाबाद में दोस्तों इनकी शहादत हुई थी, तो यह आपको याद रखना है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट हो जाता है, इनसे संबंधित इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। आगे बढ़ते हैं, बाघिन सुंदरी किस राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित है? काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बाघिन सुंदरी, सुंदरी इसका नाम है और इस तरीके के जो बाघिन है इनके नाम इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। जैसे कि आपको याद होना चाहिए होना चाहिए दोस्तों, टाइग्रेस मोम, सुपर मोम भी कहा जाता है एक बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान की एक प्रमुख शेरनी थी जिसका नाम क्या है दोस्तों? सुपर मॉम इसे कहा जाता है, टाइग्रिस मॉम भी इसे कहा जाता है। इसकी तारीफ की थी स्वयं हमारे प्रधानमंत्री श्री मोदी जी द्वारा, मन की बात में उसकी चर्चा की गई थी और उसे श्रद्धांजलि भी दी गई थी। तो याद रखना है इसको आपको, सुपर मॉम या सुपर टाइग्रिस मॉम जो नाम है वह कहाँ से संबंधित है? बांधवगढ़ से संबंधित है। एक सीता नाम की दोस्तों शेरनी हुआ करती थी, वह भी बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित थी। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि जो नेशनल ज्योग्राफी है उसने अपने कवर पेज पर उसकी पिक्चर को प्रकाशित किया था, जो सीता नाम की शेरनी थी। अब एक शेरनी का नाम दोबारा से आपको देखने को मिल रहा है, इसका नाम है सुंदरी। आप सभी को मालूम होना चाहिए मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट का दर्जा प्राप्त है। मध्य प्रदेश में पाँच सौ छब्बीस संख्या है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ पाँच सौ छब्बीस शेर पाए जाते हैं। इसके साथ ही साथ में मध्य प्रदेश को दोस्तों तेंदुआ स्टेट की भी जो, जो अलंकरण है वह प्राप्त हो चुका है, अर्थात मध्य प्रदेश को तेंदुआ स्टेट का दर्जा भी मिल चुका है। इसके साथ ही साथ में मध्य प्रदेश का पहला राष्ट्रीय उद्यान जहां पर जीआई जो पूरी की पूरी ट्रैकिंग की गई है, किसकी ट्रैकिंग की गई है? पक्षियों की ट्रैकिंग की गई है पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में, तो इसको भी आपको याद रखना है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट यह भी हो जाता है। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट बता देना चाहूंगा। क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार कि पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, या फिर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा केन नदी किस राष्ट्रीय उद्यान से गुजरती है या किस राष्ट्रीय उद्यान को बीचों बीच से दो भागों में बांटती है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा आपका पन्ना। इसके साथ ही साथ जो बांटने वाले क्वेश्चन है यह काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे कि मध्य प्रदेश के कितने जिलों को कर्क रेखा काटती है, तो इसका जवाब आप लोगों को मालूम ही होगा, काफ़ी ईजी है, I hope आप लोग जरूर बताएंगे। इसके साथ ही साथ में इस तरीके के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं कि बघेलखंड को बराबर भागों में कौन सी रेखा काटती है, तो इन सभी को आपको याद रखना है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट यह भी हो जाते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं जो बाघिन है सुंदरी, इसका नाम है, यह कहाँ से संबंधित है? आपका ऑप्शन नंबर एक है कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, वन विहार, बांधवगढ़ या फिर संजय गांधी। इसका राइट आंसर क्या है? आपका ऑप्शन नंबर एक कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है।
इस पॉइंट को आपको याद रखना है। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? कान्हा राष्ट्रीय उद्यान है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है, लगभग 900 किलोमीटर इसकी लंबाई है। कितनी इसकी लंबाई है? 900 किलोमीटर्स इसकी लंबाई है और कान्हा राष्ट्रीय उद्यान इसका नाम है। अब हम आगे बढ़ते हैं, इससे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट और आपको बता देना चाहूँगा। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान यह मैंने आपको बता दिया। यहाँ पर आपको कुछ पॉइंट याद रखने हैं, जैसे कि बेंगा मंगलू के नाम पर सड़क कहाँ पर बनाई गई? यहीं पर बनाई गई। यहाँ की सबसे ऊंची घाटी का नाम क्या है? बामनी की दरार, याद रखिए क्या नाम है? बामनी की दरार यहाँ की सबसे ऊंची घाटी का नाम है। सेकंड पॉइंट आपको याद रखना है दोस्तों, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान से ही संबंधित यह भी पॉइंट है, बामनी की दरार मैंने आपको बता दिया। अब आगे आपको याद रखना है दोस्तों, यहाँ पर कान्हा राष्ट्रीय उद्यान ऐसा पहला राष्ट्रीय उद्यान जहाँ पर हवाई पट्टी का निर्माण किया गया था। नाइट में सफारी की शुरुआत भी कहाँ पर की गई थी? कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में ही की गई थी, तो इसको भी आपको याद रखना है। इसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं वन विहार। क्यों इंपॉर्टेंट है वन विहार? इसलिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि 1983 में इसकी स्थापना हुई थी और टाइगर रिजर्व के अंतर्गत यह भी आता है। अब पॉइंट बनता है वन विहार क्यों इंपॉर्टेंट है दोस्तों। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा रेस्क्यू सेंटर कहाँ पर है? वन विहार में। जब भी कभी भी किसी भी एनिमल को कोई भी परेशानी होती है, कोई भी वाइल्ड एनिमल होता है, उसे किसी भी प्रकार की जो मेजर इंजरीज हो जाती हैं, उनके कोई मेजर ऑपरेशन किए जाते हैं या उनका किसी भी प्राकृतिक दुर्घटना के कारण रेस्क्यू किया जाता है, उनके ट्रीटमेंट के लिए कहाँ लाया जाता है? वन विहार में, क्योंकि all types of facility available for the treatment of wild animal, that is why Van Vihar is very very important. इसके बाद देखते हैं बांधवगढ़। बांधवगढ़ काफी अधिक इंपॉर्टेंट है क्योंकि यह दोस्तों बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ एक राष्ट्रीय उद्यान है। टाइगर घनत्व की बात की जाए तो सर्वाधिक टाइगर घनत्व अगर कहीं पाया जाता है दोस्तों तो वह Bandhavgarh is the right answer. तो बांधवगढ़ में सबसे अधिक टाइगर घनत्व पाया जाता है। और हॉट एयर बलून सफारी, आप देखेंगे इस तरीके का एक बलून होता है, उसके अंदर यहाँ से गैस छोड़ी जाती है जो कि बलून में जो गर्म हवा है वह इसमें प्रसारित होती है और यह फ्लाई करता है। तो हॉट एयर बलून सफारी कराने वाला एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान आपका बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है। संजय गए सभी को मालूम है, सीधी में है। और इसके साथ ही साथ आपको याद रखना है दोस्तों, मध्य प्रदेश में सात राष्ट्रीय उद्यानों को क्या दिया, सॉरी दोस्तों राष्ट्रीय उद्यान नहीं, सात टाइगर जो हमारे पार्क हैं, इसमें से एक अभ्यारण्य को टाइगर पार्क का दर्जा दिया गया है, तो इसको भी याद रखना है। अभ्यारण्य का नाम क्या है? रातापानी है। और रातापानी में ही दोस्तों मध्य प्रदेश का प्रथम क्या बनाया गया था? तितली पार्क बनाया गया था। फूलों का पार्क भी यहीं बनाया गया है। लोमड़ी पार्क मध्य प्रदेश का प्रथम कहाँ पर है? इंदौर में। इसको याद रख लीजिए, बिल्कुल इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके साथ ही साथ बांस की सबसे अधिक प्रजातियां मध्य प्रदेश में कहां पर उत्पादित की गई थी? भोपाल में की गई थी। तो इसको भी याद रखना है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट यह भी हो जाता है, जो कि मैंने आपको यहाँ पर बताया है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कान्हा से मादा बाघिन सुंदरी वन विहार भोपाल के लिए रवाना। कान्हा प्रबंधन द्वारा बुधवार बारह पाँच बजे गोरिल्ला बाघ बाड़े में विचरण करने वाली मादा बाघ सुंदरी को वन राष्ट्रीय उद्यान वन विहार में भेज दिया गया है और उसे पूरी पूरी यहाँ पर चिकित्सकों द्वारा देखा जाएगा।
वन चिकित्सकों द्वारा, अधिकारियों द्वारा जो इसका पूरा पूरा मापदंड किया जाएगा। सतकोसिया टाइगर रिजर्व उड़ीसा में बाघ स्थापना कार्यक्रम में वर्ष 2018 में बांधवगढ़ से एक बाघिन को सतकोसिया भेजा गया था। तो इसको भी याद रखना है, सतकोसिया कहाँ पर है? उड़ीसा में है। और यहाँ से आपको मालूम होना चाहिए जितने भी जो टाइगर रिजर्व होते हैं इनमें बाघों का आदान प्रदान होता रहता है, जिससे कि इनकी संख्या को मेंटेनेंस किया जा सके या उन्हें उपलब्ध संसाधनों के माध्यम से उनमें अधिक से अधिक जो उनकी सुविधाएं उनको प्राप्त की जा सकें। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कैलाश गुप्ता के निधन पर दुख व्यक्त किया, यह कौन थे? इसका राइट आंसर है पत्रकार। याद रखिए भोपाल से यह संबंधित थे, तो इसको आपको यहाँ पर देखना है। आगे बढ़ते हैं, आज का आपका क्वेश्चन, खनिज विकास में सक्रिय योगदान के लिए मध्य प्रदेश को कितनी श्रेणियों में मिला प्रथम और द्वितीय पुरस्कार? सेकंड है आपका, मुख्यमंत्री श्री चौहान ने बॉक्सिंग में कौन सी बार नेशनल चैंपियनशिप बनने पर श्री अमन सिंह बिष्ट को दी बधाई। Thank you so much watching this.